हलो गाईज कैसे हैं आप लोग आई होप सब लोग पढ़िया होंगे इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे हम लोग refresh token की implementation करते हैं अपने spring boot project के अंदर step by step guide में आपको बताऊंगा and साथ में आपको code करके भी दिखाऊंगा and अगर आप step by step मुझे follow कर लोगे तो आपको implementation भी आ जाएगी और अपने project में फिर उसको implement कर पाऊगे यार हमने यहाँ एक वीडियो बनाई थी refresh token के बारे में अगर आपको समझ में आई हो तो इस वीडियो का link में description box में दे दूँगा यार जाके देख लिए refresh token का क्या काम होता है अगर आप कोई project या backend बना रहे हो तो तो वहाँ पे सिर्फ हमने theoretical part समझा था कि actually कैसे हम लोग refresh token को use करते अपने project के अंदर refresh token का क्या होता यह सब चीज हम लोग अलड़ी समझ चुके हैं अब इस वीडियो में इसके इसका practical करना है तो दूनरी वीडियो को link कर दूँगा जो theoretical part था और जो practical part है वो भी ज्यादा important practical part है आप समझ जाओगे but important theory वाला भी है तो जाकर करके व यहां पर मैं क्या करूंगा मैं यह जो project हमने लिया है वही वाला project लिया है जो हम लोग ने यहां पर JWT authentication समझा था अपने springboard 3 में that means इस वाले project में जो हम लोग ने समझा था वही वाला project हमने लिया है that means हमारे पास एक readymade project है जो कि हमने बनाया है उठाया नहीं कहीं से तो एक यह project के अंदर उसको implement करोगे ठीक है so यह सब वीडियो इंपोर्टेंट है यह सब वीडियो में springboard के playlist में डाल दूंगा वहां से जाके आप access कर सके है चले इसको में बंद कर देता हूं और refresh token है जैसा हम लोग को बता है कि यह refresh token है तो आपको परिशान होने कि कोई भी जरू database में store नहीं किया था ठीक है लेकिन refresh token को हम लोग database में store करेंगे तो refresh token ही हमें पता है token हम सेनरेट करेंगे खुद से तो उसके लिए database में store करने के लिए हम एक entity चाहिए होगी तो हम सबसे पहले entity बनाएंगे ठीक है entities रैट क्लिग करेंगे new पर चलेंगे यहां पर हमें एक file बना लेंगे या जावा क्लास बना लेंगे इसका नाम देंगे री री फ्रेस टोकन बन जाएगा और इसके अंदर क्या क्या चीज़ होंगी आप अपने हिसाब से कुछ भी रख सकतो लेकिन कुछ पुछ इंपॉर्टन शीजिए वह तो रखना ही रखने उसके भाद जो मर्जेव रखो सबसे पर यार एक रीफिस्टोकन की आईडी में देंगा वगोगा उप्रीफिस्टोकन खुद में एक यूनिक आईडी होगा क्योंकि वह खुद अलब होगा तो आप रीफिस्टोकन को तो ही एक यूनिक आइडी दे सकते हो तो मैं उसी को आइडी बना दूंगा को दिक्कत वाली बाद नहीं हमारी इस्ट्रिंग रिफ्रेश टोकें यह हमारी आइडी होगी प्राइम्टी क्योंगे भी बनाते हैं दन एक इसमें और चीज होगी और ओ क्वेश और कभी यह एकसपायर होगा उसको हम डेड़ लेख सकते या फिर हम इंस्टेंट यूज कर सकते हैं तो dois अवर तो इक सी काई सकते हैं अलग से दो लोग का से मिनेंुक तो अगर आप इसको युणिक हां रहे हो थो आप भी ने उनीश बना देए Lord इहां पर हम यहां पर हमस्कर एंडेटी इसकों इनटिटी पनाएंगे यहां पर हम संदेशेंक है और बास को किनृता है और जाए आप नहीं इसे स्टोर है टोकेंगे घिझेंगस टोकें बस ट्रिक है बाकि इसको आईडी बनाना है तो हम यहाँएंगे लेखेंगे ठीक है और इसको हम लोग आटोमेटिक जन्रेट नहीं करेंगे तो आप कंफ्यूज मत होएगा यह आईडी है यह रिफ्रेश्टोकेन यह उनीक होगी यह प्राइमरी की होगी बट इसको जन्रेट हम लोग करें इसको मैप करना पड़ेगा ओविस ही बात है ठीक है तो हम यहाँ पर वन टू वन ले लेंगे वन टू वन टू वन पर एक यूजर के पास एक टोकेन और एक टोकेन एक यूजर से असोशियर्ट हो रहा है ठीक है तो अभी हमने यूनी डिरेक्श्टन यह तरफ से कर दी ठीक है आप यहां पर जॉइन कॉलम एनुटेशन यूज कर सकते हैं अधर वाइस इसी खुद से मैनेज हो जाएगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है उसके बाद हम यहां पर आएंगे कोई यूज हो गया हाँ ठीक है हमें यांपर यूज करते हैं ड ayuda कर देंटा अगर आपको कोछdriven चाहिए PB श ribbon चाहिए एंपकर लिये हैं में सोवे सटर थे लिंगे और हमें और कर दिया हमें जैसी सब भी आल्ट शेशै कर दिया है देखते हैं हमारी टेबल बन रही है कि ने टेबल बन रही है ठीक है मैंने rerun कर दिया तब तक क्लिए हम workbench open कर ले देए है workbench ठीक है so I think हमारी टेबल बन चुकी है यह देखे ठीक है सब देखो create a table refresh token हमारी बन चुकी है हम लोग अपने डेटाबेस में भी चक करना में चाहूंगा तो यह हमारा डेटाबेस और हमारा वियॉला डेटाबेस है डबल क्लिक करो यह रही हमारी टेबल ओपन कर लो refresh token वाली टेबल हमारे पास आ चुकी है अब देख सकते हैं ठीक है तो हमने reference column नहीं बताया था जब हम लोग ने mapping के थी तो अपने आपसे इसने यूजर डा अंडर स्कूर यूजर आईडी ले लिया बाकी हमरा टोकेन एक्सपाइरी है यह हमारे पास यूजर यह टोकन किसका है यह हमारे पास अब क्या गरना में इस टोकन टॉकन पर देडावेस ऑपरफॉरिशन करने एक डिक करेंगे और एक इंट्रेज बना लेंगे जिसका नाम देंगे refresh token repository ठीक है और अब बात normal एक्टेंट कर लेंगे जए पीए रेपोजिटरी से और हम काम करने वाले हैं refresh token के साथ और id जिसके है स्ट्रेंग ताइप के अब अब आपके पास कोई यह तो आप डाल सकते हो अब असानी से आपको करना है confusion नहीं हो नहीं है तर वहीं से घरबड़ हो जाएगी ठीक है तो चले आगे बड़ते हैं अब हमें refresh token को जनरेट करना है verify करना है validate यह सब करना है तो हम एक service बनानी होगी तो हम service बना लेते हैं ठीक है तो हम भी इंटरफेस्स बना लेकिले तो हम service बना लेकिक करेंगे और यहां पर हम बना लेंगे class refresh refers refresh token service थीक है आंड इसको अंब आदो को से रिप्रेश टोके नही一直 निगालना होगा ठीक है तो हमें पर फिफ्र्ष रिप्रेस रिफ्रेस्स रिफ्रेस्टोटिव३थ खेंजरी और तो को우रड एच Wooth हम पर हाоло हम क्या करें गाए इस अब यहां पर हम कुछ methods बनाएंगे जैसे create करना है हमें refresh token तो उसके लिए हम क्या करें यार हम एक method राने के public जो return कर रहा होगा refresh token ठीक है नाम होगा create refresh token और यह ले रहा होगा actually username यह user id ठीक है so username तो हमारे पास है username जो भी username है email को अगर हम username करने तो user ने मैं यहां पर पास कर ठीक है और यह return कर रहोगा फिलाल तो मैं यह आप नल रिटन कर देता हूँ return नल अभी इसको हम लोग इंपरेंट करेंगे एक मैंतर पर आएंगे public जो कि refresh token रिटन कर रहा होगा और यह है basically verify verify refresh token verify refresh token ठीक है जिसको हम लोग और refresh token देदेंगे refresh token और यह हमें verify करके बता देगा ठीक है और इसको इसकी value आप true false भी रख सकते हो आपकी अगर verify मतलब सबसे सही है तो true otherwise false देगा ठीक है verify कुछ गड़वड हो गया typing typing गलत हो गया कुछ हो सकता है ठीक है तो अभी तो फिलाल हम false कर देते हैं तो हम लोग पहले verify कर लेंगे जब verify करने के तब पड़ेगी जब हमारे पास refresh token दोबारा आएगा और हमें नया Gulf token generate करना होगा तब हम यहां पर verification करना मगा तो यह method करें शो अब लोग幾 से बारी बारी से हम लोग यहां पर token generate करते हैं ठीक है था हुमारे पास यहां फर करने के लिए हमार पास user नहीं बाट चुका है और एक बडù यूजर नहीं बाच चुका तो हम सब्सक्राइब देख टीट है हम रेप्स टोंकिंगे ऑन उसके लिए response यहां पहले हैं इसको प्रेस्स्रेक्राइब लल् unit यह हमारा टोकें होगा और यहाँ यहां पर यूज करेंगे इसमें हम प्लस कर देंगे कितने मिलिसेकंड्स अगर हमें एक दिन प्लस करना है तो हमें उसे सबसे मैंटिप्लाइब करना पड़ेगा इसमें एड़ करने तो सबसे पहले मिलिसेकंड्स यह हो गया मिलिसेकंड्स या इसे करलो सबसे पहले सबसे हैं तो 5 घंटे को सब्पहले साथ 1 गंटे में तो मिन्ट में फ्रूर देन ल大概 करती हमारे पास Minute को हम से seconds में and then seconds को हम लोग milliseconds में ठीक है तो यह हमारा आ जाएगा actually हमारा जाएगा actually milliseconds अब आप यहां देख सकते हो plus millies में करूंगा तो पांच घंटे अभी से अभी के टाइम में पांच घंटे आड़ दिये तो वो time actually expire होगा अभी से अगर देखें तो पांच घंटे बाद हमारे टोकें एक्सपायर हो जाएगा पांच घंटे बाद अगर हमारे पास यह वाल रिफ्रेश यह रिफ्रेश टोकन आता तो हम और जे टोकन नहीं बनाएंगे हम का देंगे आपका टोकन बरवाद हो चुका है नही रिफ्रेश टोकें वैली ठिटी डिटी यह उठा कि हम उपर ढालेंगे तो यह उठा कि हम आपर डाल देते हैं प्रेश को रिफ्रेश कर देते हैं रिफ्रेस घला तो हम यह यहां पर प्ॉस में अन्दर प्रेश कर दिया जो 15 अधे रेटी चनर मैंने यहां हम पास कने यूजर इघेंड रह Gwen यहां पीड़ का लेगे इस assassini तो हम यूजर pare कर सकते एंक विंत करने कर देने प्रतें का दिक द्लिगे करते खाये में का Generally ऱिस तो किन जाएगा लोग क्या कर सकते हैं रेंट कर सकते हैं हमें यहां बस पास करना है यूजर ऐसे की इंफोरमेशन तो हम लोग क्या करते हैं चलो यहां पर फिच करने के लिए हमें यहां पर चाहिए होगा यूजर रिपोजटरी यूजर रिपोजटरी इसको भी ऐटो वायर कर दें दें प्रिट और यहां पर हम लोग यूज़ करेंगे दूजर रेपोजट्री डॉट फाइंड बाई इमेल और हमना यूजर नेम पास कर देंगे डॉट गेट को कि यह उप्सिन रिटन कर रहा है ठीक है तो देट हमारा क्रिएट रीफेस्ट टोकें वाला काम हो चुका है बस हमें क्रिट रीफेस्ट टोकें को यूजर न ही पास करना है जो भी आप यूजर नेम कंशलेटर कर रहे हो उसको पास कर दो चाए एमेल हो चाहिए वो यूज़ उच्छर न पास और हे यह हमें यूज़र जरेट करतेगा या हम you user जरेट करतेग helfen ए इस Czechos Easy ही जनेट कर पाएगा ऐसे समझों कि भीया टाइम खतम हो चुका रिफ्रेश्टोकन अब समझों आपको मुवी देखने गए तो मुवी तीन गंटे की है उसके बाद आप मुवी नहीं देखने टाइम ओबर हो चुका है यहां भी पांच घंटे हमने अभी टाइम नाओ से मैं इन वैलिडी यह एकस्पायर मानेंगे ठीक है चलो भाई अब हम लोग क्या करते हैं वैरिफिकेशन वाला भी कर लेते हैं वैरिफिकेशन बहुत सिंपल है हमारे पाद रिफ्रेश्टोकन आ रहा है तो हम अपना रिफ्रेश्टोकन का अब्जेक्ट निका लेंगे डेडव आपर यहां पास कर देंगे एक exception ठीक है एक लैमड़ा पास कर देंगे जो त्रू कर रहे होगी runtime exception अभी मैंने कोई कस्टम exception नहीं बना रहे हैं पर आप बना भी सकते हो ठीक है सम पास कर देंगे invalid token ठीक है given token does not exists in db ठीक है तो यह मैंने मैंसेज पास कर दिया ठीक है तो अगर token validate database में है तो हमें बिल जाए है refresh token ठीक है refresh token OB और अगर refresh token नहीं यह database में तो error आ जाएगी ठीक है अब हम यहां पर चेक करेंगे कि अभी का time ऐसा तो नहीं expiry का time बीच चुका है और अगर टाइम बीच चुका तो अब इससे बात यह रिफ्रेस token का जो object है और expire हो चुका है तो हमें jbl token नहीं बनाना है ठीक है तो हम यह आप इस लगा देंगे और अगर रिफ्रेस्टोकन पहले आगा दिम्स compare करने में इसकी वैलू कम आ गई जीरो से हमने compare किया रिफ्रेस्टोकन के expired ठीक है अधर्वाइस हम अधर्वाइस हम एल्स में रिटन कर देंगे अभी यह कुछ कह रहा है यह देखते है हम runtime exception कर देते हैं हाँ ठीक है पाकी यह जटा देते हैं ठीक है ऐसा भी कर सकते हो कि यार आप अगर आपका token रखो एंड यहां से अब अगर टोकन एक सर्विस है तो की सर्विस है उस टोकन या उस्टोकन सर्विस को यूप करके हम टोकन को जनरेट कर सकते हैं टोकन एक बार जनरेट हो गया तो हम लोग क्या कर सकते हैं हम लोग दुबारा से भी सकते हैं क्लाइंट को अगर क्लाइंट के पास टोकन है और वह हमें टोकन बेज़ता है बिना टोकन तो हम उसको नया टोकन बनाके देंगे ठीक है यह सब चीज कहानी हो सकता है आपको नहीं समझ मैं रही क्योंकि आपने त्योरी वाला वीडियो जरूर से देख लिए ठीक है सो हमारे पास सर्विस है अब हम लोग क्या करते हैं लेट मी अजस्ट किरियेट वन हमें दो एपिए बनानी एक तो सा kids नेरिद केरें उसी समय हमढ़ने विएक करेंगे अपना हमते र घृस अशर्व demiş यही होगी तो कं सर्व実 प्राइवीट रिफ्रेष्टोकेण सर्वीस रिफ्रेष्टोकेण सर्वிस इसको भी हम लोग कर देते हैं और ट Von ठीक है और यहां पर हम भी किया सब करेंग laure ट रिफ्रेष्टोकेण सर्विस यहां नहीं जब टोकें हमारा जो कि मैं यूजर डीटेल से मिल सकती है था गेट यूजर है यूजर नेम ही हमारा इमेल इडी होगी यह हमें देदेगा रिप्रेश्टोकेन का अबजिट आ चुका है अब हम रिप्रेश्टोकेन से जो टोकेन है एक्चुली वह हम रिटन करेंगे विद्ध हेल्प अब सासा हम स्काइब डाल सकते हैं अब जिद्धा करेंगे तो अभी जब मेल रही करेंगे अगे हम अपने चलेंगे लिए और weва वोगारा फ्हें कैसे है बोस्ट मैं थे सबस्वारस करते हैं लोग्रन करते हैं सेंड़ करते हैं ये यहां पस यहां पर क्छेब्लब तो मिला ही मिला है द festa taiसे में चरणा चाहिए तो यहां यहां पर मैं refresh करता हूं चलो हाँ बिलकुल को को create किया है service में चलते हैं इसको सब यह रही service ठीक है यहाँ पर हमारे token बन चुका तो इस token को हम सेब भी करेंगे with the help of refresh token repository ठीक है तो हम यहाँ पर refresh token repository.save भी कर देंगे हम सेब करना बोल गए ठीक है तो हम यहाँ पर save to save to database हम लोग क्या करेंगे यहां पर तो हम लोग ने यहां पर आप token को सेब भी कर दिया तो अब अगर token को जनरेट करेगा तो token सेब भी हो जागा देखिए यहां पर आते हैं हम क्या करते हैं हम देखते हैं select करते हैं रीफिस करते हैं तो आप देखेंगे पहले एक बार लॉग-इन कर लेते हैं ठीक है मैं फिर से अगें सेंड गया दूसरा जीड़ी टोकें बनाऊगा दूसरा रिफस्टोकें बनाऊगा बढ़ यह टोकन हमारे डिटाबेस में आना चाहिए यह देखे हमारा डिटाबेस में यह टोकें आ चुका है एकसपायरी में हमारा टाइम से जब जन्रेट हो रहा है उसके उसके पांच घंटे बाद वार जो टाइम है वो टाइम होगा तो अब हम वैलिडेट कर सकते हैं अब हम जो क्या करते हैं वैलिडेट कर सकते हैं एक चीज में और करूंगा यार एक चीज में और करूंगा हम लोग सर्विस में नीचे आते हैं अगर एक सब्सक्रीम आई खुगा है तो यहाँ पर फेंगे तो हम यहाँ पर पही आंगे सब neurology कर देंगे ऑर बिल्परमज करेंगे अधेन डिल्स आई भी ठीक रहने को कोमा घूलो ड्रीसट्ष्थ पायर हो चुका है और तो चलो आ जाते हैं हमें एक बारyes करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं हम लोग हम लोग log-in करते हैं एक आधर को ओके कि की तो कुछ गडबड हो गया ऐसा कोग्डर कि है अधर कि ये इसीन पर्उब्लम यहां तो ऑगर पहले बार नहीं है तो इसका वाला हम्regular अप्डेट करना है उसके हमारे टोकेन के पास जो एक अलग से वनी चाहिए हमारी जो रूप्रेश टोकेन खुद है वह एक primary की होगा वह खुद फ्राइमरी की होगा तो अप्डेट नहीं हो पायगा तो इसलिए हम याप एक प्राइमरी की अप्डेट करनी हुगी चलो है हम अप्डेट करते है प्राय प्राइबेट अरद इतीजर ले देते है अन्ड टोकेन कर देंगे और इसको आईडि बना देंगे और इसकी वेलो अपने आप जनेरेट होगी तो हम इस चैनेरेट वेलो में स्टेट्य करेंगे है और यह आईडेंटिटी कर देंगे है ओडिया यह यह प्रॉब्लम सही वई तो किन ID actually अलग है और refresh token अलग है यह refresh token अपडेट भी हो सकता है ठीक है token ID अपडेट नहीं होगी चलो यह चीज़ होगी दूशरी हम लोग by direction mapping भी करेंगे भाईया user अगर आपके पास है तो आप token भी fetch कर सकते हो अपडेट करना हो token तो आप token भी fetch कर सकते हो अगर आपके पास user ID है तो कौन से फिल्ड से map हो रहा है तो refresh token के user वाले से map हो रहा है refresh token class के user वाले फिल्ड से map हो रहा है परफेक्ट इतना चीज़ होगे अब हम लोग service में आएंगे refresh token service के अंदर यहां पर हम लोग क्या करेंगे हम user हमने fetch किया तो हम यह देखेंगे directly refresh token जनरेट नहीं करेंगे हम दे refresh token directly कर सकते हैं और यह token हमें मिल जाएगा यही से अब हमारे पास refresh token अल्यडी है और अगर token नहीं होगा तो आइधिक नल मिलेगा बिल्कुल तो हम यहां पर चेक कर सकते हैं इसका मतलब करना है तो हम यहां पर क्या करेंगे और else में क्या करूंगा अगर token नल नहीं इसका मतलब उसमें है तो हम यहां पर क्या करेंगे refresh token अपडेट करेंगे और अपडेट करने का सिंपल यही तरीका है ओके सो काम करते हैं यहां पर हमने चेक किया ठीक है यह सब तो ठीक है और अगर नल है तो नल के हैं कि इसमें हम डी फैस्टो के निए क्रियां करेंगे और अगर अगर हो प्री फैस्टो कें पहले से एक्जिस्ट कर रहा है तो हम डोकन को सिर्फ अपडेट करेंगे तो की लिए से सब्धेक हमें में रिख में 5000 को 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 डीक रसके करना ऑप 972 का थो अभी and one dot set expiry and हम अगेन इंस्टेंट टॉट नाव प्लस मिलीज प्लस मिलीज and refresh validity यही का हम करने वाले थे ठीक है and बिल्कुल सही बिल्कुल सही है ठीक है देन हम अगेन क्या कर सकते हैं user dot set refresh token में अपना token यहां पर pass कर सकते हैं ठीक है तो इस user के पास नया reference आजाएगा then हम क्या कर सकते हैं refresh token 1 को save कर सकते हैं and यहां से one return करेंगे ठीक है so I think अभी हमारा काम हो जान चाहिए एक बार में refresh करता हूँ अगर काम नहीं हुआ तो हम कुछ तरीका ट्राइक करेंगे यूजर को save करेंगे उजर में data update किया हम लोगों ने पर फिर भी कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए मुझे लगता है ठीक है कुछ गड़बड हो गया I think ठीक है हम लोग के पास database में देखने कि value अबलेबल है क्या एक बार एरर देखेंगे प्रफेक्टर हो रहा है तो इसका मतलब यह टेबल बढ़ानी पड़ेगी और वेसे बात हम लोग प्राइमरी की वगरा एड़ किये है ठीक है देन अगे हम लोग जितनी बार भी login करेगा यह login इंदसेंस की login करेगा तो नया JW token जनरेट होगा और refresh token वही रहेगा बस उसकी timing बढ़ जाएगी क्योंकि timing का मतलब अभी उसने login किया तो अभी से पाइरी बढ़ा दी और अगर रिफ्रेश टोके नहीं उसकी वैल्यू नल थी तो हमने पूरा रिफ्रेश टोकें बनाया है देन गाम किया भी मैं आपको दिखाता हूं बंदे ने जनरेट किया था रिफ्रेश टोकें इतने टाइम पर कहां गया उसका रिफ्रेश करेंगा तो यह बैलो देखी के चेंज होगी 13 20 14 जो है वह चेंज होगी मैं रिफ्रेश करता हूं करता हूं सेंड करते हैं 13 20 14 को बस आप देखेगा ठीक मैं रिफ्रेस्ट करता हूं 13 20 14 और 13 21 03 हो गया 20 के बाद 21 एक मिनिट बाद हमने उसको वैल्य चेंज की और रिफ्रेस्ट टोकेन की एक्सपायरी हमारी अब आगे बढ़ गई वा समझें जब मारे जेड़ टोकेन ऊसके बाद दुमारा करेगा तो जीडिटे टोकेन बनेगा और अगेन हमारा एक्सपायर बर अगैं कि नहीं होगा तो बन जाएगा सपोस्थ दूसरा बंद लॉग इन करता है यहां पर और अगर जाएगा और अगर रिफ्रेश्ट टोकन को हम डिलीड भी करेंगे कैसे यहां पर हम लोग क्या करेंगे उडिके है फाइड और हम यहां यह अप्ड़ करना होगा यहँ वाला टोकन यहां यहां पर नाहीं यहां यहां पर यूस करेंगे find by find by refresh token find by refresh token कर नहीं तो refresh token को यूज करके हमारा token database से भेच होगा ID को यूज करके नहीं हमें करना ठीक है क्योंगी है यह हम लोग ने ID वाली फील्ट चेंज कियें तो अब अगर थे ठीक है यह चीजे चीजे तो किसके करणे में तोधीन का काम गएक चिली कर अगा जब देड़े ट hooked एक स्पार टोंगैघ एधिडी है सब्सक्र्डा होगा आजबगोटि सब्सक्राइब कल रिखेंग और पांश इहां भी सम्टैंट करदेंगे तो हमीं मिला है 5 गंटे को 60 इसके बनीट को फिर सेचेंट कर दिया दस नीचे मटीप्लाइब हुआ है हमारा thousand then millies यहां भी पास करना है तो JW token को expire करने का हमने 5 गंटा दिया वर हम इसको कम करके और इसको expire करके देन चेक करते हैं तो हम कहें गया इसको कर देते हैं 10 यह 10 second बाद expire हो जाएगा 10 second तक आप कोई login कर सकता है या चलो 20 कर देते हैं हम कहते हैं 20 second तक कोई इस JW token को यूज कर सकता है उसके बाद यह अपने आप से expire हो जाएगा और expire हो जाएगा तो हम दुबारा से या तो login करा है और या तो हम refresh token का यूज करें ठीक है तो भाई भी देखते हैं चलो तो हम यहाँ पर login करेंगे और login करेंगे तो यह जो JW token मिल रहा है यह सिर्फ 20 seconds के लिए बहले-बहले 20 seconds टक अगर हम कोई request करना चाहे तो कर सकते हैं तो let me do 20 seconds तक request हम लोग कर लेते हैं एक-दो request मैंने पेस्ट कर लिया and send कर दें and कुछ कर बढ़ हो गया I think expire हो चुका है गया भाई ओके यह कहां से problem आ रही है यह कहां से दिक्काद आ रही भाई response कहां से अलड़ी कमिट हाँ ठीक है अभी शाही है तो अभी तो माई JWT expire हो चेगा बट जब नया बन रहा है तो फिर क्यों दिक्काद हो रही है यहां से ले करके and token को यहां पर लाते है है and then हम यूज करते हैं पेर पेस्ट कर लेते हैं and send करते हैं तो actual value क्यों नहीं आ रही यार exception आ रही access denied के कोई exception आ रही I think अब सब्सक्राइब आ रही है इसको पचास करते हैं तीक है फिर मैं मैंने रिस्टार्ट कर लिए एक बार फिफ्टी सेकंड्स कर दिया है 15 to 1000 millisecond हो जाएंगे that means millisecond ही में पास करने थे देखते हैं भाई फिट जेनरेट करते हैं JWT again security में तो हमने कोई छेटिशाट किया ही नहीं कॉपी करते हैं user में आते हैं bearer में आते हैं टोकेन को पेस्ट करते हैं ठीक है problem आ रही है कुछ दिक्कत आ रही है कुछ दिक्कत आ रही है कुछ तो दिक्कत आ रही है cannot call send error after the response has been committed ठीक है अब के नल वैलू आ रही है तो कि नल वैलू आ रही है तो इसी के वज़े से प्रॉब्लम आ रही है ओके अब देखते हैं हमारा हेडर जा रहा है प्रॉपर की नहीं जा रहा है ठीक है यार अज़े अज़े अजय और रहे हुआ है है अजय की अजय की अजय में और तक पर दो है लिए है कुछ तु दिक्कत हो रही है एक्सु डिनाइड रहा है ओके ओके एक्सु डिनाइड आ रहा है लोगिन नहीं उपा रहा है यह भी हो सकता है कि अब कि हम यहां यहां पर नल वैलू कहां से आ रही है और से प्राफॉक हो रही है कि तुम्त क्या करेंगे यह प्रॉब्लम मारी यह इसको यह दिककत आ रही है अगर हमारा जब शस्वर्च का прошл नहीं वहां पर हम लोग क्ला रहे हैं और रिफाइड कर दिया है और refresh token का object है और वहां से problem आ रहे हैं तो हम लोग क्या करते हैं यूजर के अंदर चलते हैं यहां जो refresh token हम लोगे define किया है इस यह फिल्ट तो हमें भीजनी है तो भीजनी नहीं है और नहीं मुझे accept करनी है तो हम इसको क्या करते हैं अपना application restart कर लेते हैं अब क्या होगा कि हमारा user fetch होगा user के अंदर data fetch तो होगा refresh token में बट जब JSON में convert हो रहा होगा तो refresh token नहीं convert होगा ठीक है इग्नोर कर दिया जाएगा या फिर जब आप request body से JSON में conversion कर रहे होगे उस case में भी यह process नहीं होगा तो हम यह user से ना लेना है ना भीजना है ठीक है हमने सिर्फ internal mapping के लिए कर रखा था इसको अभी देखते हैं अभी try करते हैं तो हम यहां पर login में ले ले लेते हैं अपना refresh token and यहां से हम लोग user में दे देते हैं and then paste कर लेते हैं सेब करते हैं यह देखिया परफेक्क्ली उजर एक्सेस हो पा रहे है बट यह user से पचास सेकेंड के लिए एक्सेस होगा जो हम लोग जेडेवलोटी helper यह जेडेवलोटी helper के अंदर हम लोग ने specify कर रखा 50 seconds 50 seconds के बाद access नहीं होगा क्योंकि हमारा token expire हो जाएगा और जैसे expire हो जाएगा तो हम jwe token expire हो चुका है इसका मतलब हम लोग अपने API को ने access कर सकते हैं and then हमारे पास काम आएगा refresh token यह वाला refresh token हम इस refresh token से again हम बना सकने या jwe token तो बार-बार user को login नहीं करना पड़ेगा ठीक है हमारा system का करेगा refresh token को यूज करके हमारा jwe token again उसको renew कर सकते जड़ेगा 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 तो यह देखेंगे 50 सेकंड हो चुका और 50 सेकंड हो तो exception एक्सेट रेना आने लागी और आप देख सकते हैं यहां पर यह देखे जड़ड़ी Empire आगा पासहां कि अगर जड़ड़टी एक्सपार हो चुका है तो पुराने refer么 अध्य को यृवित हम क्या ठीक करते हें और इसका देंगे और इसका नाम देंगे अपना प्लिए यहां से हम यहां पřे रेस्ट मेंगे जहांसे हम token accept करेंगे ठीक है ये class हम दो बनालेते हैं enter करेंगे create a class जो हम package के बनाएं नर बनाएंगे entity के नहीं बनाएंगे models के अदर bina लहें य दिटी के अंदर बना थे हां मॉडल्स के अंदर बना दें कंट्रोल को हटा दो गाई ठीक है क्रियेट कर लो क्लास ठीक है और इसके अंदर हम क्या रखते हैं यार सिर्फ एकी चीश हमें उजर से लेनी है देट इस एक्टुली है प्राइवेट इस्ट्रीम हरी फ्रेस्टोकें ठीक है हम यहां बना दे थें डेटर ठीक है और डेटा में अधिंग साई श्या आजाएंगे इन हमें यहां पर डेटा मिल जाएगा हमें रीफर टोकें मिल जाएगा अब पूच्सन bet हम क्या करेंगे हम सबसे घ्डियंथ को वेरिफाइग विफट थे ह dose E35 qعم Store ठीक है तो हम कहेंगे यहां रीफो र पास करने है अपना request.get refresh token और हमें यहां पर यह refresh token मिल जाएगा अब अगर refresh token मिल जाएगा दर में समारा है यह verification हो चुका है और verification हो चुका है तो obviously बात है कि हमारे पास refresh token आज चुका है अगर verification नहीं हुआ होता है हो चुका हो था तो problem हो जाती क्या problem यह हो जाती कि error आ जाती और error हम लोग नहीं यहां पर throw कर रखिए मैं आपको दिखाता हूँ repo service के अंदर यह देखे ठीक है तो अगर यह expired हो चुका हुआ तो token delete भी हो जाता और token refresh token expired exception आ जाती और user मिल जाएगा तो अब यसे बात हम अपना token भी जनेरेट कर सकते हैं JWT helper को यूज़ करके this.to helper.generate token हम यूजर डिटेल पास करने ही तरफिस हम यह यूज़र पास कर सकते हैं और हमारी कहानी हो चुगी यह हमारा token आ चुका है अगेन हम क्या कर सकते है return कर सकते है JWT response.builder.refresh token में हम अगेन refresh token.get token pass कर देंगे तेन अगेन .jwt token में हम अपना token pass कर देंगे तेन अगेन हम token के बाद और गया था यूजर नेम था तो यूजर नेम हमारा user.get email is actually username and finally हम क्या कर देंगे build कर देंगे ठीक है लेकिन यह सब चीज हमें pass करनी है अच्छा हम यहां directly response कर देते हैं इतना हम यहां JWT response बना देते हैं बस हमारा token बन जाएगा अगेन हमें कुछ नहीं करना पड़ाएगा ठीक है बिना login के यह access हो सकती है ठीक है सो हम क्या करते हैं इसको public करने के लिए हम security के अंदर चलते हैं security config के अंदर and इसको public करने के लिए हम यह देखे हैं हमारी home वाली public हमारी auth login वाली public है create user वाली public है इसी तरह हम क्या करते हैं आंट मैच इसके बाद हम लोग permit all के बाद हम लोग आते हैं request match not aren't match request request matcher यहां pass कर देते हैं slash auth slash refresh and refresh के बाद हम लोग कर देते हैं भाईया permit कर दो सारी चीजें permit all कर दिया तो हमारी यह वाली API भी accessible रहेगी without permission ठीक है चला वाई ओके अब refresh करके देखते हैं token क्या refresh हो रहा है token बन रहा है कि नहीं बन रहा है so आ जाते हैं यहां पर and again अभी expire करोगे use करोगे ने access होगा so हम यहां पर token बनाते हैं एक exactly हमारा token बन चुका है copy कर लेते हैं यहां पर आते हैं bearer में डालते है token पेस्ट करते हैं send करते हैं exactly जो रहा है अब एक मिनट का वेट करते हैं token को expire होने का वेट करते हैं उसके बाद हम यह रीफेस्ट करेंगे क्योंकि यह database में आ चुका है और यह हमारा क्या करता है हमारे जाला हमारा यहां पर भी आ चुका है यह रीफेस्ट होने और हमारा इस वाला ही जीर वाला है ठीक है सो बएक देख लेते हैं अभी चल रहा है चल रहा है चल रहा है यह एक मेंट नहीं हुए तब तक हम लोग नया login के लिए login के तरव हम लोग एक request भागते हैं इसी को duplicate कर लेते हैं यह actually है refresh की refresh token की save कर लेते हैं and auth के बाद हम यहां लिखेंगे refresh method होगा post body में हम यहां pass करेंगे refresh token सब्सक्राइब है तो करते हैं इहां पिर मेश्ट करते हैं यहां प्याओ रसे फ्रहते हैं पेस्ट करते हैं यह देखेंगेगें रहें दूसरा जीड़रियो कि तुकका जिसके लास्ट में TNA है और पहले वाले में गया था वन क्यूव गया रहा था ठीक है अब दुबारा साइज डेवल टोकेन हमें एकसेस कर रहा है तो एकसेस कर लिया हमने टोकेन अब हमें एकसेस करने ही तो टोकेन मैंने डाल दिया और यह देखिए आपका अगेन API एकसेस हो रही है और यह जरी हम लोग के रहना है रीफेस टोकेन यहाँ से अब एक बार क्या करते हैं बस लास्ट ट्राइ अच्वारे मारते हैं हम लोग क्या करेंगे अपने रीफेस्ट की विवेलिडीटी चेक करेंगे और उसके लिए रीफेस्टोकेन के अदर के इसमें चैनल करेंगे अगर हमारे कि गलए 60 सेकंड है तो हम अपने रsecond कि रखेंगे की अबना कि रिफरेस की टोकन की मेंने यहाङ है नगिल ठोकर्ट करेंगे और एक JW token generate करेंगे ठीक है यहां पर आ जाते हैं refresh token generate कर लेते हैं आए यह वाल हमारा refresh token है जिसकी validity अब सिर्फ सिर्फ दो मिनट है 120 seconds है ठीक है चलो आप यह refresh token काम करेगा 2 minutes तक काम करेगा और यह token 60 seconds तक में लगए एक मिनट तक काम करेगा तो एक मिनट तक का हम API access करते है एक मिनट तक का API access करते हैं एक मिनट तक का API access हो जाएगी कोई दिक्रत वाली बात नहीं और एक मिनट के बाद JW token expired होगा तो हमारी API इस नहीं access होगी तब काम आएगा हमारा refresh token refresh token हमें नया आकर देदेगा लेकिन सिर्फ सिर्फ दो मिनट तक कि इसका मतलब दो मिनट बात वहीं काम नहीं करने लगेगा ठीक है यह बहुत मैज़दार चीज़ है काफी इंट्रस्टिंग चीज़े बस लास्ट ट्राइए और तब तक हम इसको सेब कर रहे हैं इसको भी आपने रिक्वस्ट में जहां से रीफ्रेच्ट टोकें हमारा जीड़्वços करेंगा बिलकूल हमारी हो चुका है और इसको कॉपि कर लेंगे चैं यहाँ पे आएंगे पेस्ट करेंगे यह करने के लिए कि हमारा जो क्कुर रहा है की देता से करते हैं अभी तक तो एकार रह साथ कबम सकने बिलकुल भी तक दो यह अधे स्काइक किंट इनिला यह देखा है कि अ आई दीए मिटुच को गार्ट घिदुच हुगा है कि हमका वेड करते हैं यह यह जाचुगा सबा hij पूलिए भी जानवागा ऐगर होगा ड़ा साही काम कर रहा हैै लाजीग है काम करते बार पॉस करके देरा इसका मतलत हम स्क्राइए करने पार है कि यह तिसके फ था नहीं चल रहmeal अगर यह कंडिशन चलती है सो यह टोकन डिलीट हो जाता और यहां से runtime exception आ जाती टोकन expired बट यह नहीं हो रहा है आप देख लो बार-बार नहीं है टोके जटोके मिल जा रहा है और इसको मैंने कॉल भी किया रहे वेरिफाइट टोकें को हम अपने और से कॉल कर रखे थे और से कॉल कर रखा है और कहा गय है ओध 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 आफ ओध से पहलए वेरिफाइट टूकन के राक्क हो टोकें पास करका और जहीं हे चलता है के क्यों यह काम ने कर रहा है धंयार हो हम लोग कैसी क्यों करेंगे थेखराइब thrilling को ग्रने ऑंदध करेंगे अगेंd ट्राइए करेंगे, ठीक है, 1000, 1 millisecond में एक second में 1000 millisecond होते हैं, तो हमें अपने सेकन्ड को 1000 millisecond से multiply करने होगा, ठीक है बाकि वही प्रोसस है हमारे ज्सलिक टोडरी के लिएцев pictiblление we Amazing고 test partners means मिल गया एंड यहां लगाते हैं एक मिनेट के लिए एक मिनेट के लिए तो एक मिनेट के लिए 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 क्योंकि हमारा jw token expire हो जाएगा उसके बाद काम आएगा refresh token का ठीक है सो मैं refresh कर रहा हूं लगातार पता नहीं I don't know ठीक है एक मिनिट बाद एक मिनिट तक वेट करते हैं उसके बाद obviously बात है कि हमें काम आएगा refresh token जिस जिस वज़े से हम लोग ने इंप्लमेंटेशन कर रखी है यह देखें यह गायब हो चुकिए अब हमारा refresh token देखते हैं यह देखें refresh token हमारा बहुत परफेक्ली काम कर रहा है नए आज jw token without username और id जनेरेट करके दे रहा है तो हम लोग से copy कर लेते हैं users में चलते हैं again and headers में अगें लगाते हैं इसको send करते है perfectly ठीक है बड़ एक मिनिट बाद इसको generate नहीं करना चाहिए एक मिनिट बाद तो let's see okay so एक मिनिट के लिए था यह वाला भी एक मिनिट था और अभी भी जनेरेट कर रहा है so तब तक यार हम दोग क्या करते है यह रिफ्रेस कर लते हैं अपने इस token को ठीक है अभी भी जनेरेट कर रहा है यह एक स्पायर हो चुका है अभी भी कुछ गलत है कहीं पर गलत हो रहा है टाइमिंग का ही यूश्यू हो सकता कहीं हम लोग ने सई से लिया ना हो ठीक है आई ठीक है अब देख सकतो हुए यहाँ फर्स टोकन भी आया बहुंच चुका है पर प्रफिकले हमारे रिफ्रेस टोकन भी चल रहा है आप देखो यहाँ पर अगर आग दोगो देखें आतो जह रहा है रिफ्रेस जा भी चुका after expiration तो हमने successful implement कर लिया अब एक guys यहां पर मैं आपको एक guide देना बताना चाहूँगा कि refresh token की validity हमेशा जादा होती है JWT token से यह जाद रखेगा ठीक है अगर refresh token जादा होगा तभी वो particular interval of time के बीच में जीड नया JWT token बना के दे पाएगा अब ऐसे बेगोफी मत कर दिजेगा कि refresh token की validity आपने कम कर दिया JWT token की validity जादा कर दिया उसका मतलब ही जा है ठीक है अगर एक दिन validity है मारे JWT token की तो दो दिन डेटी दिन validity हमारे JWT token की होगी जो नया JWT token हमें बना के देगा okay so I hope आपको सबज भी आया होगा यह वीडियो और अगर वीडियो सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना मत बोलेगा जिससे मारा झाल